हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग वेलकॉम बेक टो माई चैनल एब्रेड़े स्पेशल वेग नहां तो यह व्लॉग है मंडे इवनिंग का तो अभी मैं आई थी किचिन में डिनर बनाने के लिए तो आज दो बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने वाल करेला के लिए यहां पर देखे जो करेला है उसके सीट को मैंने कर दिया है रिमूब और उनको ना कट कर लिया है करेले किना मैंने एक और बहुत अच्छी सी रेसिपी अल्रेडी शेर की है क्रिस्पी करेला अगर आप ने वह रजी नहीं देखी तो मैं आई बटन में लिंक कर दिया है तो सारे करेलों को प्रिपेर करना है अब यहां पर नेकिने इसना कर देंगे गाधri जिसके कड़वाःच है तो पर हम इसको इतनी gleek के लिए रखेंगे जब तक कि हम बाकी की प्रिपेशन करेंगे बहुत जादा देर हम इसको नहीं रखना है अब यहां पर में मिर्ची को भी कट कर लेती हूं तो यह देखिए जो मोटी वाले मिर्च आती है जिसका हम अचार बनाते हैं वह वाले मिर्ची लेनी है और उसको भ आप यहां पर देखेंगे मिर्च को भी कर लिया है जैसे मैंने करेले को काट किया था अब इसको में यह जो अलग बर्तन में कर दूंगी त्रांसफर के बाद ले लेंगे कुंदरू उनको भी कट क्योंकि जिससे जो चॉपिंग का काम है वह एक उतर फिनिश हो जाएए और तो नागया में कमसे खाल ना कंदूरु करते हैं छोड़ी तो ध olan सीसानि डाऊ दीजिए कमें तृफि और टीप सेथिए डिया है से चुट करते अनुद बार भालन करते हैं अर शादी आपके साथ लिए अले़ नर्लीश यूट तो बहुत ही अच्छा सा यह कुंद्रू मसाला बन के तयार होता है और अभी न मैंने कुंद्रू के इतने सारे वेरियंट ट्राय किये हैं कि अब तो यह बहुत अच्छी लगती है मुझे खाने में और आप भी अगर कोई नहीं सब्सक्राइब नहीं खाते है ना तो इसको इ आप गिंडर पानी खोड़ दया है और अब हम इसमें और पानी आड़ करेंगे और इसको बहुत अच्छे से ह्मसल मसल कर हमें वाश कर लेना है तो दो तिन पानी से इसी तरह से मसल मसल कर हमें से वाश कर लेना है जिस्से की चारेले की कढ़ocy Hilux कार यह दो कम हो जाए अब तो थोड़ा सा जादा करके जाता है क्योंकि इंस्केंट पिकल बना रहे हैं हम आप चाहें तो ऑईल कम या जादा कर सकते हैं तो यहां पर देखें जैसे ही गरम हो जाएगा हम इसमें कुछ निदा डालेंगे सीधा डाल देंगे करेले को और इसको नहीं अच्छे से आप चाहें तो इन करेले को डीप फ्राइब भी कर सकते हैं बट मैं इसको अच्छे से चला लेंगे और इसके बादना मैं इसको ढखकर लोग लेंपर रख दूंगी जिससे कि यह फ्राइब हो जाए और थोड़े से सौफ्ट भी हो जाए तो इसी तरह से ढख लगता है चार से पांच मिनट में ही यह करेले अच्छे से फ्राइब हो जाते हैं और सौफ्ट भी हो जाते हैं तो यहां पर देखिए और इसको छोड़िएगा नहीं रखने के बाद नहीं तो क्या होगा जो नीचे से करेले हैं वो कलर ले लेंगे उपर वाले तर ले पर आएगा अब यहां पर देखिए जब करेले सोफ्ट हो गया तो मैंने इसमें जो मिर्ची कट करके रखी ती वह भी कर दी है अब हमें इसको नहीं ढखना है मिर्ची एड़ करने के बाद हमें इसको हाई फ्लेम पर ही बहुत अच्छे से भून लेना है जिसे की मिर्ची है न और अभी ये देखे में बीच में एक वैल टाइप बना रही हूं जिससे कि जो ऑईल है वो सारा बीच में आ जाए जिए अभी बहुत गरम है तो इसमें हम एड़ करने वाले हैं कुछ मसाले जैसे कि मेरे पास यहां पर है जीरा है ही है सौफ है राई है कलॉंजी है और अच्छे से हम चला कर भून लेंगे और अब इसको कर देंगे पूरे करेले और मिर्च में मिक्स और इसको अच्छा सा एक मिक्स देंगे अब इसमें हम एड़ करेंगे मसाले मसालों में हम इसमें एड़ करेंगे धनी का पाउडर नमक कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर फल अच्छे से मिक्स हो जाएं अब मसाला एड़ करने के बाद हमें इसको लगभग एक से डेड़ मिनट के लिए हाई फ्लेम पर ही भूनना है जब तक कि मसालों का कच्छापन दूर नहीं हो जाता और इसमें बहुत अच्छा सा कलर नहीं आ जाता तो यह देखिए जैसे जैसे अच्छे से एक मिक्स और देंगे और फिर हम इसमें एड़ करेंगे निम्बू का रस तो यहां पर मैं आधा निम्बू ले रही हूं आधी निम्बू का रस कर दूंगी इसमें एड़ इससे बहुत अच्छी सी खटास मिलेगी सचार को और बहुत ही अच्छा फ्लेवर इतना टेस्टी अचार यह बनके तयार हुआ था अब दे देंगे बढ़ा सा मिक्स जिससे की जो हमने निम्बू का रस एड़ किया है उससे तरफ से अच्छे से मिक्स हो जाए और यह देखे रेडी हो गया है हमारा करेले और बिर्च का इंस्टेंट अचार आप इसको ट्र अब यहां पर मैंने वही सेम कढ़ाई ले लिए जिसमें मैंने भी करेले और मिर्च का चार बनाया था तो उसी कढ़ाई में मैं एड़ कर दूंगी दो बड़े चम्मा सरसो का तेल तो अगें तेल आप कम यह जादा अपने टेस्ट के अकोर्डिंग कर सकते हैं और यह जित अच्छे से चला देंगे एक बार जिससे की जो ऑईल है सारे कुंद्रू के ऊपर अच्छे से आजाए और बस पिर इसको ना ढगकर रख देंगे लो फ्लेम पर जब तक कि यह सॉफ्ट कुक नहीं हो जाते और यहां पर मैंने चार हरी मिर्च को बीच से स्लिट करके कर दिय है और यहां पर मीनवाइल मैंने आटा भी लगा दिया था क्योंकि डिनर बना रहे हूं तो अभी यहां पर देखे बीच बीच में ने इसको अब ढग ढग कर हमें चलाते जाना है पकाते जाना है जब तक कि यह सॉफ्ट कुक नहीं हो जाते तो दो से तीन बार आप इसको क्योंकि थोड़े से पके हुए कुंद्रू है तो इसको थोड़ा सा टाइम जादा लग रहा है अधरवाज जो सॉफ्ट आते हैं फटा फट से सॉफ्ट कुक हो जाते हैं तो अभी देखे मैं इसको चलाते जारी हूं धकते जारी हो जैसे ही सॉफ्ट हो जाएंगे तो हमें को 90% तक सॉफ्ट कुक करना है पूरा 100% नहीं करना है तो अभी देखे यहां पर ने 90% सॉफ्ट कुक को चुक है अभी तुरी तरीके से कटने करें है लेकिन sawth हो चुके है तो अभी न बीच में मैं वेल बना दूंगी जैसे ही गशना आए तो सेम यसी तरह से इसमें भी ब और अभी हम इसमें एड़ कर देंगे एक चम्मच जीरा और इसको अच्छे से एक बार चला देंगे जिससे की जीरा तेल में मिक्स होकर अच्छे से ना क्रेकल हो जाए तो इसको हलका सा एक चला देंगे जीरे को खुरा होने देंगे जैसे ही जीरा क्रेकल हो जाएगा हमें इसमें एड़ करने है कुछ बहुत मसाले रूटीन के मसाले हैं वही जाएंगे कुछ बहुत uh ever । मसालों में मैं इसमें बार आ äड़ करने वाली हूं यहा पर रहा धनी का पा अच्छे से हमें बूलेना है और थोड़ थोड़ा पानी डालकर इस मसाले को निकाल लेजिए और फिर आदत है तो यह तरह से कर लेती हूं थोड़ा शौट कट हो जाता है अधर्वाइस आप इस तरह से ना कर पाएं तो कुंद्रू को फ्राय करने के बाद आप निकाल लीजी फिर मसाले को भूनिए और फिर कुंद्रू एड़ करके उसको इस तरह से अच्छे से कर दीजी मिक्स तो यहां पर देखे कितना बड़ी ऐसा कलर आ गया है और इसको हमने कर दिया है मिक्स अब इसमें यहां पर लगबग एक बड़ा चमच पानी आड़ करके मैं ढखकर इसको लो फ्लेम पर छोड़ दूँगी और यह देखे कितना बढ़िया कलर आया है और जो कुंद्रू है व भूनते चले जाई यह देखे इस तरह से इससे ना बहुत ही अच्छा सा भुनावा फ्लेवर आता है और यहां पर देखे जो हमारा कुंद्रू मसाला है वह बनकर हो चुका है तैयार अगर आपको पसंद आए आप ट्राय करें तो प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर करेले और मिर्च का इंस्टेंट अचार वह भी है और साथ में है चपाती तो आज है हमारा यह डिनर कैसा लगा आपको तो वीडियो आज यहीं खतम होता है वीडियो थोड़ा पी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए चैनल पर नहें हैं तो सब्सक् जले पहुंचे तो मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स व्लोग में तिल दैन बबाई स्टे हैपी ओल्वेज